Hello students, welcome to our YouTube channel. स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आज का हमारा टॉपिक है टिश्यू। बढ़ते हैं टॉपिक की ओर। सबसे पहले हम जानेंगे definition of tissues. Tissues are group of cells that have a similar structure and act together to perform a specific function. Tissue क्या होता है? सेल्स का एक ग्रुप, सेल्स का एक समूह, कोशिकाओं का एक समूह जो कि स्ट्रक्चर में, संरचना में समान होता है और एक साथ काम करता है किसी भी एक स्पेसिफिक फंक्शन के लिए। The word tissue comes from of an old French verb meaning to weave. ये वर्ड जो है टिश्यू कहाँ से आया है? फ्रेंच से, ठीक है ना, फ्रेंच वर्ब से आया है और इसका मीनिंग क्या होता है? To weave. There are four different types of, ठीक है ना, इसके कितने टाइप्स होते हैं? डिफरेंट टाइप्स के टिश्यू इन एनिमल्स, ठीक है ना, connective, muscles, nervous and epithelial. और इन प्लांट्स जो होते हैं वो कैसे होते हैं? In plants tissue are divided into three type, तीन टाइप के होते हैं, vascular, ground and epidermal. Group of tissue makeup are organ in the body such as the brain and heart. जो टिश्यूज का जो ग्रुप होता है, ठीक है ना, वो क्या करता है? हमारे बॉडी ऑर्गन को बिल्डअप करता है, ठीक है ना, बनाता है। जैसे ब्रेन है, हार्ट हुआ, कोई भी बॉडी ऑर्गन है, ठीक है, वो कैसे बनता है? ग्रुप ऑफ टिश्यू से। सबसे पहले एक सेल होते हैं और सेल्स का बहुत, जब बहुत ज़्यादा सेल हो जाते हैं और उनका एक ग्रुप बन जाता है तो वो क्या डेवलप करता है? ऑर्गन, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। देख, सबसे पहले हम जानेंगे कि प्लांट और एनिमल टिश्यूज में क्या डिफरेंस है, ठीक है ना। अभी हमने देख लिया कि एनिमल टिश्यू अलग होते हैं और प्लांट टिश्यू अलग होते हैं, डेफिनेटली अलग होंगे, स्ट्रक्चर अलग है, सभी कुछ अलग है, ठीक है ना। तो जान लेते हैं सबसे पहले डिफरेंस। तो देखें जो प्लांट्स होते हैं, ठीक है ना, stationary, so they do not require much energy, एक जगह पे फिक्स रहते हैं, ठीक है ना, उन्हें कोई ज़्यादा एनर्जी की जरूरत नहीं होती। Hence more living tissue are not required, तो इसमें बहुत ज़्यादा मोर लिविंग टिश्यूज नहीं होते इससे, ठीक है ना, ज़्यादा करके क्या होंगे यहाँ पर डेड, डेड सेल्स होंगे, ठीक है। और सिंस एनिमल्स क्या होते हैं, मोबाइल होते हैं, सब जगह जाना होता है, so they require more energy, उनको क्या मोबाइल होते हैं तो बिल्कुल उन्हें बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है। तो इनमें क्या होते हैं, more living tissues are required. और प्लांट में क्या होगा, फिर से देख लेते हैं, इधर प्लांट में डिफरेंस देख रहे हैं हम प्लांट और एनिमल टिश्यूज में। In plant most tissues provide structural strength, most of these tissues are dead. जैसे अभी हमने आपको बताया कि बहुत सारे जो इसमें क्या होते हैं, डेड, um, होते हैं टिश्यूज। टिश्यूज क्या होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स, मतलब वो क्या होते हैं, डेड होते हैं। क्या करते हैं, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ, जैसे कोई पे-, पेड़ हुआ, ट्री हुआ, तो ट्री में आप जो स्टेम देखते हैं बाहर बाहर आप देखते हैं ना, उसमें जो बार्क होती है, बार्क ऑफ ट्री, ठीक है ना, अब क्या करती है वो स्ट्रेंथ, स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रही है, ठीक है ना, ब्रांचेस ऑफ ट्री पर, तो वो मोस्ट क्या होते हैं उसमें से डेड होते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या करते हैं, मैकेनिकल प्रोवाइड स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं easily as the living ones and need less maintenance. इनको बहुत कम मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है। आप देखेंगे पेड़ लगे होते हैं और बारिश में ही उनमें पानी मिलता है ज़्यादा करके, फिर भी वो इजीली मेंटेन करते हैं और जो ट्री है वो ग्रोन अप होता रहता है। Animals move from one place to another in search of food and shelter. Animals जो होते हैं, जो लिविंग बींग बोल दें जिनको तो ठीक है ना, उन्हें क्या करना पड़ता है, एक जगह से दूसरी जगह पर, एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर जाना पड़ता है, किसकी तलाश में, भोजन की तलाश में, शेल्टर की तलाश में, रहने की तलाश में। तो क्या होगा, तो यहाँ पर क्या होगा, उनको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी, तो इनमें क्या होंगे, ज़्यादा लिविंग टिश्यूज़ होना बिल्कुल ज़रूरी है, ठीक है। Growth is limited to certain region. वैसे तो जो प्लांट है उनमें लाइफ टाइम ग्रोथ होती रहती है, लेकिन कुछ सर्टन रीजन होते हैं वहाँ पे लिमिटेड ग्रोथ होती है। Structural organisation of organ is comparatively less complex, ठीक है। तो अब ग्रोथ इनमें क्या होगा कि भाई कैसे होती रहती है, कहीं कुछ सर्टन रीजन में ही लिमिटेड होती है, बाकी तो अनलिमिटेड, ठीक है ना। और इनके से, सेल की, और यहाँ पर क्या है, एनिमल्स में सेल ग्रोथ यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है। Structural organisation of organ and organ system is more specialised and complex. इसमें क्या है, यहाँ पर क्या है, structural organisation of organ is कोई लेस कॉम्प्लेक्स है। पेड़ में आपने देखा होगा कोई ऐसा जटिलता नहीं है, लेकिन जो ह्यूमन बींग है, एनिमल्स हैं, इनमें क्या है, जो ऑर्गन सिस्टम है वो कैसा है, स्पेशलाइज्ड है, ठीक है ना, और कॉम्प्लेक्स है। हर किसी फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए एक अलग सिस्टम है, ठीक है। नर्वस सिस्टम है अपना, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, ठीक है ना, डाइजेस्टिव सिस्टम है, ऐसे और भी सिस्टम्स हैं जिसके बारे में हम जानेंगे, ठीक है। अब हम जान लेते हैं प्लांट टिश्यू। जो प्लांट टिश्यू है कितनी टाइप के हैं, दो टाइप के, मेरिस्टेमेटिक एंड परमानेंट। अब जो मेरिस्टेमेटिक होते हैं वो क्या है, इसमें सेल्स कैसी होती हैं, कैपेबल होती है सेल डिवीजन के लिए, और परमानेंट जो टिश्यू होंगे, ठीक है ना, मैच्योर और इनकेपेबल होगी सेल डिवीजन के लिए। और जो परमानेंट टिश्यूज हैं ये कितने टाइप्स में डिवाइडेड हैं, टू, एक तो सिंपल, दूसरा कॉम्प्लेक्स। जो सिंपल टिश्यूज हैं क्या है, tissue composed of single type of cell, ठीक है ना, सिंगल टाइप्स ऑफ सेल मतलब एक जैसे एक सिंगल टाइप ऑफ सेल्स के बने होते हैं ये, और ये खुद थ्री टाइप के होते हैं, ठीक है ना, पैरेन्काइमा, कॉलनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है, ये हैं, ठीक है। उसके बाद कॉम्प्लेक्स कैसे हैं ये टिश्यू ये कैसे more than one type of cell, एक टाइप, एक से अधिक टाइप तरह की सेल से भी ये बने होते हैं। कौन से वाले, complex tissue. Complex tissue two हैं यहाँ पर, जाइलम एंड फ्लोएम, ठीक है। जाइलम में क्या होता है, जाइलम वेसल्स होते हैं, ट्रैकेट्स होते हैं। फ्लोएम क्या होता है, सीव ट्यूब्स और कंपेनियन सेल्स इनमें होते हैं। ये क्या करते हैं, पूरे प्लांट में, पौधों में क्या करते हैं, वाटर को ले जाते हैं ऊपर और फ़ूड डिस्ट्रीब्यूशन का काम करते हैं। हम देखेंगे जाइलम और फ्लेम को विस्तार से अगले पार्ट में, ठीक है? पढ़ते हैं आगे। और प्लांट टिश्यू सिस्टम को इस तरीके से भी, अभी हमने स्टार्ट में पढ़ा कि डर्मल ग्राउंड और वेस्कुलर थ्री टाइप के हैं। तो डर्मल में हम डर्मल क्या है? ऊपर की लेयर जो एपिडर्मिस है और पैराडर्म है, ठीक है? जो अपर लेयर होती है पौधों की, ठीक है? उसके बाद ग्राउंड टिश्यू में कौन कौन आ रहे हैं? पैरेन्काइमा कोलेनकाइमा स्क्लेरेन्काइमा ठीक है? वेस्कुलर टिश्यू कौन से हो गए हैं? जाइलम और फ्लोएम। तो इस तरीके से भी आप इसको लर्न कर सकते हैं। दोनों तरीका मैंने आपको बता दिया। अब एनिमल टिश्यूज कॉम्प्लेक्स होंगे ये। तो पर अभी आज हम केवल इनके टाइप्स टाइप्स देख रहे हैं। फिर हम नेक्स्ट पार्ट में जो है डिटेल में स्टार्ट करेंगे। राइट? सो एपिथेलियल सबसे पहले ये कितने टाइप के हैं देखिए इसमें फोर टाइप के देख लीजिए। एपिथेलियल कनेक्टिव है, मस्क्यूलर है और नर्वस है, ठीक है? सबसे पहले एपिथेलियल जो है, ठीक है? स्क्वेमस क्यूबाइडल हो सकते हैं, ये कॉलमनर हो सकते हैं, सीलिएटेड हो सकते हैं और ग्लैंडुलर, ठीक है? कनेक्टिव में देख लें, एरियोलर है, एडिपोज है, स्केलेटल है और फ्लैट। जो एरियोलर है इसमें कौन हो सकता है? टेंडन और लिंगामेंट, ठीक है? कहाँ पर होते हैं? जॉइंट में। आप बोलते हैं ना कभी लिंगामेंट आपने सुना हो कि जो घुटनों में भी होता है लिंगामेंट, जॉइंट जॉइंट पर होते हैं, ठीक है? उसके बाद स्केलेटल, स्केलेटल में तो आपको पता ही है बोन और कॉर्टिलेज है, ठीक है ना? उसके बाद फ्लड, बोन, हड्डियाँ, स्केलेटन, स्केलेटल सिस्टम जो है पूरा अभी पूरा विस्तार से जानेंगे, ठीक है? Don't take tension, बस आप इसको इजी वे में स्टडी करते जाइए। अब फ्लड कौन सा है? ब्लड और लिम्फ, ब्लड और लिम्फ, ठीक है ना? रक्त और लसिका बोलते हैं हिंदी में इसे, बट आप तो लिम्फ ही समझिए, इंग्लिश में जो है ज़्यादा आसान होता है। जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट है उसको भी, वो भी लिम्फ ही लिखते हैं इसे। मस्क्यूलर कौन कौन से? स्ट्रेंथ, स्मूथ और कार्डियक, और होता है नर्वस टिश्यू। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you.